Hello friends, this is Purnima from Subharti computer classes. आज की वीडियो में हम जानेंगे लिस्ट पे होने वाले ऑपरेशंस के बारे में कि लिस्ट में कौन-कौन से ऑपरेशन हम कर सकते हैं। तो देखिए, लिस्ट पे हमारे फोर ऑपरेशन होते हैं। फर्स्ट हमारा होता है Joining list, कि आपके पास दो लिस्ट हैं, दोनों लिस्ट को आप आपस में ज्वाइन कर दो, मीन्स कॉन्कैटिनेट कर दो। दो लिस्ट के कॉम्बिनेशन से आपके पास क्या होगा, एक नई लिस्ट क्रिएट होकर के आ जाएगी। तो ज्वाइन कर सकते हैं लिस्ट को। सेकंड हमारा होता है Repeating list, कि आपके पास एक लिस्ट है, उसमें कुछ आइटम है, आप उन आइटम को जितनी टाइम्स चाहें उतनी टाइम्स आप रिपीट कर सकते हैं, तो लिस्ट को रिपीट कर सकते हैं। थर्ड हमारा होता है Slicing list. Slicing list अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी है तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं। List operation का एक टॉपिक Slicing list है, तो आज हम Slicing list की भी बात करेंगे। और फोर्थ हमारा टॉपिक आता है Comparing list, कि आपके पास दो लिस्ट हैं, दोनों को आप आपस में कंपेयर कर सकते हैं। तो ये सारे ऑपरेशन किस तरीके से होंगे आज के वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Joining list. Joining list के लिए हमारे पास दो लिस्ट होनी चाहिए, तो सबसे पहले हम दो लिस्ट क्रिएट कर लेंगे। एक हमने यहाँ पे ए लिस्ट ले ली, ए हमने दे दिया। यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर इसमें कुछ हमें डिजिट देनी है तो हमने दे दी, वन टू थ्री हमने दे दिया। एक हम सेकंड लिस्ट और क्रिएट कर लेंगे, जो उसका नाम क्या है, बी है। अब इसमें कौन कौन सा एलिमेंट रखेंगे, जैसे हमने फोर ले लिया, फाइव ले लिया और सिक्स ले लिया। तो ये हमारे पास दो लिस्ट आ गई हैं। आप चाहें तो यहाँ पे थर्ड वेरिएबल लेके ए प्लस बी कर सकते हैं, जैसे हमने थर्ड वेरिएबल सी लिया और ए प्लस बी कर दिया। तो क्या होगा, ये ए और बी दोनों देखिए यहाँ पे प्लस ऑपरेटर के साथ क्या कॉन्कैटिनेट हो रही है लिस्ट। अब क्या हम करेंगे, प्रिंट करा लेंगे किसको, सी को। तो यहाँ पे हमने सी को प्रिंट करा लिया। अब देखिए हम इसको रन कराते हैं तो हमारा रिजल्ट क्या आता है। तो देखिए हमारा जो रिजल्ट है इस तरीके से आएगा, one two three first list के आइटम और सेकेंड लिस्ट के आइटम दोनों को ऐड करके हमारे पास नई लिस्ट क्या बन के आ गई, इस तरीके से कुछ आ गई है। आप चाहें तो थर्ड वेरिएबल यूज़ कर सकते हैं, अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप प्रिंट के अंदर ए प्लस बी भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमने डायरेक्ट देखिए ए प्लस बी दे दिया और यहाँ पे अब इस वाले स्टेटमेंट का कोई मतलब नहीं है, हमने इसको सेव किया। अब देखिए हम रन कराएंगे तब भी हमारा आंसर वही आएगा। तो आप जैसे ईजी लगे आपको उस तरीके से आप प्रिंट करा लीजिए। तो ये हमारा हुआ Joining list. नेक्स्ट हमारा क्या है, Repeating list. तो Repeating list किस तरीके से होगा, तो देखिए Repeating list है, यहाँ पे बी लिस्ट हम अभी डिलीट नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हमने ए लिस्ट लिया। और Repeating list के लिए कौन सा सिंबल यूज़ करेंगे, एस्ट्रिक का सिंबल हम यूज़ करेंगे, क्योंकि रिपीट करने के लिए हम इसे यूज़ करेंगे। कितनी बार, देखिए यहाँ पे ए नाम की जो लिस्ट है वो रिपीट हो कितनी बार, टू टाइम्स। तो क्या होगा, वन टू थ्री आएगा, उसके जस्ट बाद फिर वन टू थ्री आएगा। तो जो हमारे लिस्ट के एलिमेंट क्या हो गए, one two three, one two three mean six element आएंगे। तो हम देखिए इसको सेव करके जब रन करा रहे हैं तो हमारा रिजल्ट हमें किस तरीके से आया, देखिए पहली बार ये वन टू थ्री था और हमने टू टाइम्स किया तो सेकंड टाइम फिर से हमारा यही आ गया है। तो आप इस तरीके से भी दे सकते हैं। अगर आप चाहें थर्ड वेरिएबल का यूज़ करना तो आप थर्ड वेरिएबल भी यूज़ कर सकते हैं।
तो थर्ड वेरिएबल किस तरीके से यूज़ करेंगे, जैसे हमने सी ले लिया, यहाँ पे इक्वल का साइन लगाएंगे और इसमें क्या है, हमने ए यहाँ पे दे दिया और इंटू वही एस्ट्रिक का साइन हमने लगाया, कितनी थ्री टाइम्स हमने बोला कि इसको रिपीट करके देना है, तो यहाँ पे ये रिपीट करके दे देगा। और प्रिंट किसको कराएंगे, सी को। अब देखिए हम इसको सेव कर रहे हैं और रन करा रहे हैं तो हमारे एलिमेंट इस तरीके से आ रहे हैं, थ्री टाइम्स रिपीट होंगे। फर्स्ट टाइम ये है, सेकेंड टाइम देखिए वन टू थ्री ये है और फिर थर्ड टाइम हमारा ये है। तो इस तरीके से थ्री टाइम्स हमारे वही एलिमेंट्स रिपीट होंगे। नेक्स्ट हमारा आता है slicing list. Slicing list means क्या है, कुछ एलिमेंट को एक्सेस करना लिस्ट के। तो किस तरीके से, देखिए यहाँ पे जो हमारी सेकंड लिस्ट है, अभी हम इसको यहाँ पे हटा देंगे, इसकी हमें कोई नीड नहीं है। और यहाँ पे लिस्ट एलिमेंट थोड़े से हम बढ़ा देते हैं। तो देखिए ये हमारी लिस्ट है। अब slicing में क्या है, ग्रुप ऑफ एलिमेंट हमें प्रिंट कराना है, मीन्स जैसे हमने बोला वन से थ्री प्रिंट करके दे या फोर से सिक्स तक नंबर प्रिंट करके दे। तो जब इस तरीके से हमें ग्रुप ऑफ एलिमेंट प्रिंट कराना होगा then slicing का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम प्रिंट चला देंगे और ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब हमें कहाँ से ज़ीरो प्लेस पे हमारा वन है, देखिए इंडेक्सिंग ज़ीरो से स्टार्ट होती है और एन माइनस वन तक चलती है। तो ज़ीरो प्लेस पे क्या है, वन हमारा है। तो अब हम किस तरीके से प्रिंट कराएंगे, हमारी लिस्ट का नाम क्या है, हमारी लिस्ट का नाम है ए, स्क्वायर ब्रैकेट लगा देंगे। अब कहाँ से कहाँ तक हमें प्रिंट कराना है, जैसे हमने बोला ज़ीरो से प्रिंट करें, मीन्स वन से प्रिंट करें, और यहाँ पे हमने वो कोलन लगाया, ज़ीरो से स्टार्ट करें और कहाँ तक प्रिंट करें, हमने बोला दो तक। तो देखिए जब दो दे रहे हैं तो दो से जस्ट एक पहले तक रुकेगा, मीन्स वन तक। तो ज़ीरो प्लेस की वैल्यू प्रिंट करेगा और वन प्लेस की वैल्यू को प्रिंट करेगा। यहाँ पे हमने ब्रैकेट स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। अब देखिए हम इसको सेव करके जब रन कराएंगे तो हमारे क्या वन और टू दो डिजिट प्रिंट होकर के आ जाएंगी। अब यहाँ पे जैसे हमने बोला फोर तक प्रिंट करके दे, तो फोर है मीन्स क्या ये थ्री तक प्रिंट करेगा, क्योंकि एक पहले पे रुक जाता है। तो हमारा रिजल्ट हमें क्या मिल जाएगा, हमें इस तरीके से हमारा आउटपुट मिल जाएगा। तो ये हमारी क्या हो गई, slicing हो गई। अगर आपको slicing बहुत अच्छे से सीखना है तो प्रीवियस वीडियो में मैंने ऑलरेडी slicing बताया, आप डिटेल्ड वीडियो देख लीजिएगा। तो ये हमारी हो गई slicing list. नेक्स्ट हमारा क्या आता है, comparing list. देखिए comparing list के लिए कम से कम हमारे पास दो लिस्ट तो होनी चाहिए, तभी हम उसको आपस में कंपेयर कर पाएंगे। तो यहाँ पे एक लिस्ट हम और ले लेते हैं, हमने बी उसका नाम दे दिया और यहाँ पे लिस्ट के आइटम दे देंगे। जैसे हमने यहाँ पे दिया वन और टू, ये जैसे हमारे पास एक लिस्ट हो गई और एक लिस्ट हमारे पास ये हो गई। अब हमें कंपेयर कराना है ए और बी जो लिस्ट है। देखिए लिस्ट को कंपेयर कराने के लिए जो कंपैरिजन ऑपरेटर हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं वही ऑपरेटर्स हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने प्रिंट फंक्शन चलाया, ब्रैकेट लगाया। अब कंपैरिजन ऑपरेटर जितने आपके होते हैं वो सारे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जैसे less than, greater than, less than equal, greater than equal, equal equal, not equal, ये हमारे ऑपरेटर्स होते हैं। तो अब क्या है, ए और बी को हमें कंपेयर कराना है। तो यहाँ पे हमने ए लिस्ट का नाम दिया और यहाँ पे दिया इक्वल इक्वल बी कि जो हमारी ए जो लिस्ट, देखिए एक इक्वल लगाएँगे तो वैल्यू को असाइन करने का काम करेगा और कंपैरिजन के लिए क्या करते हैं, इक्वल इक्वल। क्या ए और बी दोनों बराबर हैं? हमने इसको सेव किया और रन कराया तो हमें रिजल्ट में क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा, क्योंकि ए और बी दोनों ही लिस्ट हमारी इसकी आइटम क्या है, सेम है। देखिए जो आइटम ए लिस्ट में है वही आइटम हमारे बी लिस्ट में। अब मान लीजिए जैसे हमने सेकंड जो हमारी लिस्ट है उसके आइटम चेंज कर दिए हैं, अब क्या स्टेटमेंट हमारा ट्रू है? बिल्कुल नहीं, तो ये हमारा क्या है, फॉल्स है। हमने इसको सेव करके देखिए जब रन कराया तो हमें रिजल्ट में क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा। तो देखिए अब इक्वल इक्वल तो नहीं है, हम यहाँ पे लगा के देख लेंगे क्या नॉट इक्वल है कि जो ए लिस्ट है क्या बी के बराबर नहीं है, दोनों आइटम सेम नहीं है। तो अब क्या इसका स्टे आंसर हमें मिलेगा, ट्रू मिलेगा, क्योंकि सही बात है दोनों ही सेम नहीं है। अगर यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल हम लगाना चाहें कि जो हमारे ए लिस्ट के आइटम हैं क्या बी से बड़े हैं, तो ये तो स्टेटमेंट हमारा फॉल्स होगा। चलिए यहाँ पे लेस देन कर रहे हैं कि ए लिस्ट के जो आइटम हैं क्या बी से छोटे हैं, हाँ तो ठीक है, ए लिस्ट के एलिमेंट हमारे क्या हैं, कम है, और बी लिस्ट के क्या हैं, देखिए फर्स्ट प्लेस पे वन वन है, सेकंड पे क्या है, ए वाली लिस्ट में टू है और बी वाली लिस्ट में ट्वेंटी है। तो ये स्टेटमेंट अब हमारा क्या है, ट्रू हो गया। हमने इसको सेव किया और रन कराया तो हमारा देखिए आंसर हमें क्या ट्रू मिल रहा। तो इस तरीके से कंपैरिजन ऑपरेटर जितने भी आपने पढ़े हैं वो सारे आप यहाँ पे वन बाय वन अप्लाई करके देख सकते हैं। तो ये हमारा हुआ कंपेयरिंग लिस्ट। ये थे लिस्ट के ऑपरेशन जो लिस्ट पे होते हैं। सो आई होप आपको ये list operation समझ में आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।